हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Kalpana Prajapati और आज हम टीचिंग एप्टीट्यूड की क्लास एट्थ के बारे में डिस्कशन करेंगे। आज हमारा टॉपिक है अफेक्टिव और साइकोमोटर बिहेवियर। तो जो हमारी एक बार लास्ट क्लास का हम रिवाइज कर लेते हैं। लास्ट क्लास में हमने जो पढ़ा था स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, हमने ऑब्जेक्टिव्स के बारे में पढ़ा था, तो उसमें स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स जो हमने पढ़े थे उसमें ये था कि उन्हें अचीवेबल, बिहेवियरल और इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव कहते हैं, जो एक टीचर एक टॉपिक से रिलेटेड सेट करती है कि मुझे इस टॉपिक को क्लास में पढ़ाना है तो मुझे इस ये सारी चीज़ें बच्चों के व्यवहार में इस टॉपिक को पढ़ाने के बाद हो जाएंगी, वो ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो जाएंगे। तो जो ऑब्जेक्टिव सेट किए जाते हैं उसके अंदर थ्री टाइप्स के होते हैं। एक होता है हमारा कॉग्निटिव, एक होता है हमारा अफेक्टिव और एक होता है हमारा साइकोमोटर। जो कॉग्निटिव अफेक्टिव होता है वो हमारे थिंकिंग, हमारी नोइंग एस्पेक्ट से, हमारे माइंड से रिलेटेड होता है, जिसे गांधी जी ने हेड कॉन्सेप्ट कहा था। और जो अफेक्टिव होता है वो हमारा फीलिंग से रिलेटेड होता है कि बच्चा कितना फीलिंग, कितनी वैल्यूज़ वो है उसके अंदर, कितनी रिस्पेक्ट है, डिसिप्लिन कैसा है, उसका एटीट्यूड कैसा है, वो हेल्प कितनी कर रहा है लोगों की, ऑनेस्टी कितनी है, एटिकेट्स कैसे, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। और जो लास्ट है वो साइकोमोटर, जो हमारा डूइंग एस्पेक्ट होता है, जिसमें फाइन मोटर स्किल्स और ग्रोस मोटर स्किल्स हैं, ये सारे इसमें आते हैं। तो उसके बाद हमने ये ब्लूम के टेक्सोनोमी के जो उन्होंने ब्लूम ने कॉग्निटिव के बारे में जो छः चीज़ें बताई थी हायरार्किकल लेवल में स्टेजेस में जो सेट की थे ऑब्जेक्टिव, वो नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन, एनालिसिस और सिंथेसिस और इवेल्युएशन का है, वो हम अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। तो आज है हमारा affective domain, affective behaviour domain कह लो, बिहेवियर कह लो, एस्पेक्ट कह लो, ऑल are same thing. तो अफेक्टिव के बारे में कर्थवेल और मासिया ने छः स्टेजेस बताई थी, छः लेवल बताए थे। तो उन्होंने बोला था कि जो क्या करते, और जो ये कौन, ये जो इसमें से है ना, इस स्टेजेस के बारे में आपको अच्छे से लर्न होना चाहिए। ये एग्ज़ाम में पूछा गया था, डीएसएसबी पीआरटी एग्ज़ाम में पूछा गया था कि सबसे पहले जो है हमारा रिसीव करता है। कर्थवेल और मासिया ने कहा कि इसके अंदर जो भी बच्चा है, बच्चे के मन में अफेक्टिव का मतलब है अपनी फीलिंग्स को समझना, दूसरों की फीलिंग्स को समझना और इसके अंदर रिस्पेक्ट करना, सो सोशल वैल्यूज़ को समझना, कल्चर को समझना, लोगों की हेल्प करना, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो जो रिसीव क्या होता है, उन्होंने सबसे पहली स्टेज होती है रिसीव, कि कोई भी बच्चे के मन में क्या आती है, सबसे पहले उस काम को करने की इच्छा आती है कि ये जो ऐसा हो रहा है इसको मैं भी करूँगा, कि ये क्यों, जैसे अभी अब लॉकडाउन में आप देखेंगे कि बच्चा जैसे देख रहा है कि हम क्या कर रहे हैं, हम लोगों की हेल्प कर रहे हैं, लोगों की हेल्प करते हुए देख रहा है बच्चा कि कैसे हम लोगों को खाना प्रोवाइड करा रहे हैं, कि लोग बाकी लोग क्या कर रहे हैं, खाना प्रोवाइड करा रहे हैं, कोई मेडिसिन्स प्रोवाइड करा रहा है, कोई सारी चीज़ें जो लोग हैं वो रेंट माफ़ कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, बच्चा रिसीव कर रहा है, बच्चे के मन में आ रहा है रिसीव करना। तो दूसरी ये होती है पहली स्टेज। दूसरी स्टेज होती है हमारी रिस्पॉन्स। जब वो रिसीव करता है, उसके अनुग्रहण में आता है, उसके बाद वो अनुक्रिया अनुक्रिया करता है। उसने देखा कि हर कोई जो है अपने जो भी क्या कहते हैं ज़रूरतमंद है उनको खाना खिला रहे हैं, तो उसके बाद उसने रिस्पॉन्स किया। एडेप्शन बाय चाइल्ड, बच्चे ने क्या, पहले तो बच्चे के रिसीव में मन में आया था, अब उसने वो चीज़ अडेप्ट कर ली कि रिस्पॉन्स दिया उसको कि हाँ हमें क्या करना है, ये जो ज़रूरतमंद है इनके पास क्या कहते हैं प्रॉब्लम है, इनके फैमिली में प्रॉब्लम है, इनकी जॉब चली गई है, तो हम क्या करना चाहिए, हमें इनकी खाना खिलाना चाहिए, जैसे भी हम इनकी हेल्प कर सके हमें करनी चाहिए। तो वो उसके ऊपर रिसीव करने के बाद बच्चे ने क्या रिस्पॉन्स दिया, प्रतिक्रिया दी, अनुक्रिया दी। रिसीव में क्या हुआ, पहले मेरे अंदर फीलिंग में आ रहा है, रिस्पॉन्स पे मैं उसको करके दिखा रही हूँ, एडेप्शन हो रहा है। जब थर्ड क्या होता है, थर्ड होता है हमारा वैल्यूइंग। वैल्यूइंग में आते हैं मूल्य। इसके अंदर है importance to our own values. इसमें अपने भावों का महत्व समझना कि जो मेरे भाव हैं, ठीक है, कि जो लोगों की हेल्प करने का भाव है मेरे मन में, कि मैं उसको अब है ना वैल्यू देना स्टार्ट कर दूंगी। कि अब पहले मैंने ये देखा कि ये ऐसे यहाँ पे ये हमें ज़रूरतमंदों को खाना खिलाना चाहिए, फिर मैं अपने भाव मेरे अंदर और भी जो फीलिंग्स आएंगी अब मैं उन सबको इम्पोर्टेंस देना शुरू कर दूंगी, क्योंकि जब मैंने लोगों की हेल्प करी थी तो मुझे उनके फेस पे एक स्माइल दिखाई दी थी, उनका एक क्या कहते हैं एक मुझे अच्छा खुद को भी एक अच्छा फील हुआ था। तो वो वैल्यू जो है वो मेरे अंदर आएंगी, अपने क्या कहते हैं ह्यूमैनिटी को लेकर, अपने किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो सकती हैं ये, किसी का रिस्पेक्ट करना, अपने क्या कहते हैं एनवायरनमेंट की रक्षा करना, कोई भी इसके अंदर आ सकती है। तो वैल्यू की फॉर्मेशन बच्चे के अंदर होने लगेगी, वो इम्पोर्टेंस देगा, वो अपनी फीलिंग्स को समझेगा, हाँ कि अगर मेरे मन में ये आ रहा है तो मुझे करना चाहिए। अब है फोर्थ है कंसेप्चुअलाइजेशन। कंसेप्चुअलाइजेशन में क्या होगा, other value other value of behaviour comes. इसके अंदर है कि एक मूल्य अन्य मूल्यों को पैदा करता है, मूल्यों का विस्तार होगा। पहले तो वो क्या कर रहा था, वो सिर्फ खाना खिलाने की सोच रहा था कि हमें जो भी ज़रूरतमंद दिखेगा उसको खाना खिलाएगा, लेकिन अब क्या कर रहा है, मूल्यों का विस्तार क्या कर रहा है वो, अब वो देखता है कि अगर मैं किसी की हेल्प कर सकता हूँ, कि मैं अगर बच्चे जो है कईयों के पेरेंट्स की डेथ हो गई है तो मैं उन बच्चों को पढ़ा सकता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट में उन्हें पढ़ा सकता हूँ, मेरे पास इतना कैलिबर है तो मैं कैसे उनको पढ़ाऊँ, है। फिर उसके लिए वो क्या करेगा, लोगों की हेल्प लेगा कि स्टेशनरी इकट्ठी करेगा कि मैं ऑनलाइन भी पढ़ा सकता हूँ और साथ में उनको बुक्स प्रोवाइड करनी है तो पुरानी बुक्स लेगा और लोगों को बोलेगा कि आओ मेरे साथ। तो ये सारे क्या कंसेप्चुअलाइजेशन में क्या होगा कि एक मूल्य उसके अदर मूल्य को भी प्रभावित करेंगे, उसका बिहेवियर और ज़्यादा अच्छा होगा, कंसेप्चुअलाइजेशन होगा उसके अंदर, एक मूल्य दूसरे मूल्य को पैदा कर देंगे। अब ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा, indication of correct value all the times. अब हम उस इंसान से, उस इंडिविजुअल से हम जब भी मिलेंगे, चाहे हम किसी भी टाइम मिले, तो उसके अंदर जब वो ये सारी चीज़ें कर रहा है ना, बार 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 कर रहा है, रिसीव कर रहा है, रिस्पॉन्स वैल्यू दे रहा है, कंसेप्चुअलाइजेशन कर रहा है, तो उसका बिहेवियर ही ऐसा बन गया है। तो <clears throat> आप जब भी मिलोगे किसी इंसान को किसी भी चीज़ में, वो हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहेगा। उसका बिहेवियर, उसका लोगों के प्रति रवैया, एनवायरनमेंट के प्रति रवैया, रिस्पेक्टफुल नेचर, जेनरियोसिटी, हर चीज़ में बच्चा, वो जो इंसान है वो आगे रहेगा। तो वो क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन होगा, संगठन होगा, उसकी सारी वैल्यूज, सारी फीलिंग्स का क्या होगा, एक संगठन हो गया और वो हमेशा क्या देगा, करेक्ट वैल्यू शो करेगा। तो अब लास्ट में क्या होगा, यही ऑर्गेनाइजेशन क्या बन गया, उसका एक कैरेक्टर बन गया, यही उसका चरित्र बन गया और हर कोई बोलेगा कि हाँ वो इंसान बहुत अच्छा है, उसका, उनका नाम लेते ही बोलेंगे हाँ उनका कैरेक्टर बहुत अच्छा है। तो कैरेक्टर क्या, कैरेक्टर क्या होगा, वो टोटलिटी होगा इन सब चीज़ों की। I hope ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई हो, ये एग्जाम में पूछी गई थी। अब इसके अंदर है, अब नेक्स्ट आ जाता है साइकोमोटर डोमेन। तो साइकोमोटर डोमेन क्या होता है, हमारा डूइंग एस्पेक्ट होता है, हमने लास्ट क्लास में भी पढ़ा था। इसके अंदर आप एक बार देखो, रिवाइज कर लो, मैं आपको दिखा देती हूँ। साइकोमोटर डोमेन में हमने देखा था कि ये हमारा डूइंग एस्पेक्ट होता है, ये हमारे हैंड से रिलेटेड होता है। इसके अंदर फाइन मोटर स्किल्स होती हैं और ग्रोस मोटर स्किल्स होते हैं। फाइन मोटर स्किल्स होती हैं कि with the help of fingers की मदद से हम जो कर रहे हैं, हम राइटिंग कर रहे हैं, हम डांस, हम क्या कर रहे हैं, ड्राइंग कर रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं, थ्रेड नीडल में थ्रेड डाल रहे हैं, टाइपिंग कर रहे हैं। तो इसके अंदर हमारी फिंगर्स का बहुत अच्छे से यूज़ हो रहा है, तो ये हमारी फाइन मोटर स्किल्स है। और जो हमारी ग्रोस मोटर स्किल्स होती हैं, इसके अंदर ज़्यादातर बॉडी के most part of the body के जो हैं, बॉडी के ज़्यादातर पार्ट इंक्लूड होते हैं। इसके अंदर हमारा हैंड भी इंक्लूड होगा। जैसे कि आप मान लो आप जंप कर रहे हो, आप वॉक कर रहे हो, आप होपिंग कर रहे हो या आप डांस कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, इसके अंदर आपकी पूरी बॉडी के मूवमेंट्स, काफ़ी सारे पार्ट्स रिलेटेड होंगे, लेकिन फाइन में क्या होगी, आपकी फिंगर्स होंगी। तो अब हम देख लेते हैं कि जो साइकोमोटर डोमेन है, जो डूइंग एस्पेक्ट है, इसके बारे में कर्थवेल और मैसिया ने क्या बोला। तो उन्होंने बोला कि इम्पल्शन, इम्पल्शन क्या होता है, अब ये डूइंग एस्पेक्ट से रिलेटेड है। इम्पल्शन में क्या होगा, उस काम की ओर आकर्षित होना, उद्दीपक, यानी कि चाइल्ड इम्पल्शन एक तरह से स्टिमुलस का काम करेगा हमारे लिए। स्टिमुलस इसके अंदर चाइल्ड अट्रैक्ट होगा टुवर्ड्स एनी वर्क, किसी भी चीज़ के लिए अट्रैक्ट हुआ। जैसे मान लो कि मैंने देखा कि अट्रैक्शन हुआ कि जैसे कि ये आजकल लॉकडाउन में आपने देखा कि लोग क्या हो रहे हैं, अट्रैक्ट हुए कुकिंग के लिए, तो उन्होंने कोई ऐसे अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव सी वीडियो देखी, उसने उन्होंने देखी वीडियो देखी कि ऐसे खाना बनाने की वीडियो है, उन्होंने देखा, उसका जो ये मान लो कि उसका टैगलाइन, जो उसका थंबनेल था बहुत अच्छा था कि दस मिनट में आप ये बनाइए, इतने इतने कम सामान से ये, तो वो बच जो इंसान है वो अट्रैक्ट हुआ, इम्पल्शन आया, चाइल्ड जो होगा उस चीज़ को करने के लिए अट्रैक्ट होगा। तो अब इसलिए बोलते हैं ना कि आपको अपनी क्लासरूम को अच्छे से डेकोरेट कर, कर करके रखना चाहिए हर चीज़ को, कि तो बच्चा क्या होता है, अट्रैक्ट होता है, हम सब अट्रैक्ट होते हैं। फिर होता है मैनिपुलेशन। मैनिपुलेशन का होता है कार्य करना, कार्य को शुरू करना। इसके अंदर हम अपने हस्तगत अनुभव शुरू करना, अपने हाथों से कार्य के सामग्री का प्रयोग करके अपने ढंग से करना। जैसे इम्पल्शन में क्या है कि आप अट्रैक्ट हुए थंबनेल के लिए कि दस मिनट में ये बनाना सीखो, तो अब उसके बाद हमने क्या किया, मैनिपुलेशन में अपने खुद मैंने क्या किया, वो वीडियो मैंने देख ली थी, वीडियो देखा और अब मैंने वीडियो देख के वो सारा सामान इकट्ठा किया और वो करना शुरू कर दिया। मैंने वो बना के देखा, वो डोसा जो भी बोल रहे थे कि सूजी सूजी डोसा बनाओ, ये सब बनाओ। ऐसे ही अगर आपकी क्लासरूम बहुत सुंदर होगी, सारी चीज़ें अरेंज होगी, तो बच्चा क्या करेगा, उन चीज़ों को करने की कोशिश करेगा, ठीक है, अपने हाथों से करेगा। फिर क्या होगा, कंट्रोल। कंट्रोल में क्या होगा, कंट्रोल ऑन वर्क, टूट फूट कम होना। अब जब वो उसको चीज़ को करेगा, अनुभव कर, उसने किया, जब दोबारा उस चीज़ को करेगा तो अब क्या होगा, वो उस काम में टूट फूट करे, कम करेगा। जैसे आपने रोटी बनाना सीखा होगा कि पहले आपने अपनी मदर को ऑब्जर्व किया कैसे रोटी बना रहे हैं, कैसे पराठे बना रहे हैं, फिर आप खुद बना के देख रहे हो, अपना अनुभव ले रहे हो, खुद करके देख रहे हो, लेकिन वो क्या हो रही है अब क्या वो, लेकिन वो अब पहली बार बनाओगे गोल तो बनेगी ना, टूटी फूटी ऐसी अलग अलग नक्शे बन रहे हैं। कंट्रोल में क्या होगा, कंट्रोल में जब आप रोज़ बनाते रहोगे बनाते रहोगे तो कंट्रोल ऑन वर्क, जो आप काम कर रहे हो उसके अंदर गलतियाँ कम होगी, ठीक है, तो वो हो गया कंट्रोल होना।
अब कंट्रोल, जैसे आप वो वीडियो देख के डोसा बना रहे थे, जब आप बार बार आपने पहला बनाया, दूसरा बनाया, बेकार बना, अब धीरे धीरे जब आप ज़्यादा बनाओगे तो धीरे धीरे क्या होगे, वो तवे पे कम चिपकेंगे या आपको पता चल जाएगा कि कितना बैटर में डालूँ पहली बार। अब है कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन में क्या होगा, अब to do two things at one time, अब, अब आप एक टाइम पे दो दो चीज़ें कर पाओगे, कोऑर्डिनेशन बना पाओगे। पहले आप जैसे रोटी का एग्जांपल लो तो कंट्रोल, रोटी अब आपकी धीरे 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 क्या हो रही है, गोल बननी शुरू हो रही है। अब कोऑर्डिनेशन में पहले आप रोटी पे ही ध्यान रखते थे, अब कोऑर्डिनेशन में साथ के साथ आप सब्जी भी देख रहे हो, सब्जी भी जो है आपकी उसको भी देख रहे हो, वो भी बना रहे हो हाथ के हाथ। या आपने कोऑर्डिनेशन में आप ये देखो डोसा बना रहे थे तो डोसा बना के पहले तो अब आप क्या कर रहे हो, साथ में उसके आलू की फीलिंग भी अच्छे से कर रहे हो, साथ में आपकी कोई खा रहा है तो उसको साथ के साथ उसकी प्लेटिंग भी करके देख रहे हो। तो कोऑर्डिनेशन में एक साथ दो काम करना। और नेचुरलाइजेशन में क्या होगा, it becomes the nature of our muscle to do the same task, कि अब हमारी जो मसल्स है ना उनका नेचर बन जाएगा कि हम उसी काम को बार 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 करें, तो वो हमारे नेचर में आ जाएगा। अब हमसे कोई भी क्या कहते हैं नेचुरल, क्या कहा गया नेचुरलाइजेशन के स्वाभाविकरण, इसमें becomes the nature of muscles कि सेम टास्क अब हमसे कोई कहेगा डोसा बना के दिखाओ, आप जो भी बना दोगे, रोटी बनाओ आपकी गोल बनेगी, साथ में आप दो दो तीन तीन काम भी कर लोगे, तो ये आपका नेचुरलाइजेशन हो जाएगा। और हैबिट में क्या होगा, लास्ट में वही आपकी हैबिट बन जाएगी। ये आपकी हैबिट कैसे बनेगी, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लो कि इसे भूलने की, कि रोटी बनाना आप भूल जाओ, डोसा बनाना आप भूल जाओ, या आपने मान लो टेबल सीखे हैं आप उसे भूल जाओ, टू का टेबल सीख भूल जाओ, तो ये भूलना आपके लिए नामुमकिन सा हो जाएगा, क्योंकि हमने उसकी, हमारी मसल्स और हमारा हर चीज़ उसमें इतनी इन्वॉल्व हुई है कि हम उसको चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो ये क्या है हमारे impulsion, manipulation, control, coordination, naturalisation और हैबिट फॉर्मे हैबिट। अब I hope कि आपको वीडियो ये सारी चीज़ें समझ में आई हो, ये इसके स्टेप्स आपको बहुत अच्छे से याद करने एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो ये हमारा एंड ऑफ the video है। नेक्स्ट वीडियो में हम माइक्रो टीचिंग के बारे में पढ़ेंगे। आप वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये course within ten days complete हो जाएगा, फिर हम इसके सारे प्रैक्टिस पेपर करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.